दोस्तों आज हम जानेंगे कुछ ऐसे मेडिकेशन के बारे में जो pain को रिलीफ करने में यूज़ होते हैं। उन्हें हम analgesic drug भी बोलते हैं और साथ ही साथ हम उनके डोजेस के बारे में भी जानेंगे। तो चलिए आज का वीडियो देखते हैं। तो ये कुछ ड्रग के कॉम्पोजिशन हैं जो pain को रिलीफ करने में यूज़ होते हैं, जिसमें आपको aceclofenac, etoricoxib, diclofenac sodium, mefenamic acid और ibuprofen आते हैं। नेक्स्ट हम इन सभी कॉम्पोजिशन को ब्रांड नेम से भी देखेंगे कि ये ड्रग किस किस ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल हैं और साथ ही हम इनके डेली डोजेस भी देखेंगे। तो दोस्तों पहला ड्रग है aceclofenac. ये एक analgesic के साथ साथ एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन भी शो करता है। ये आपको एसिक्लो, एसीफेन, एसीनेक, डोलोकाइंड, जीरोडोल और मोवन ब्रांड नेम से मार्केट में मिल जाएगा। इसके डोजेस की बात करें तो इसको हमें पचास से सौ एम जी बारह घंटे के अंतराल में लेना होता है। नेक्स्ट है etoricoxib. ये एक N S A I D drug है। इसको हम सीवियर pain में यूज़ करते हैं। ये आपको मार्केट में न्यूकॉक्सिया, रिटोज, एट्रोबॉक्स, इटॉक्सिब, इटॉक्स ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल है। इसके डोजेस की बात करें तो इसे हमें साठ से एक सौ बीस एम जी तक डेली सिंगल डोज में ले सकते हैं और सोलह साल की एज के नीचे के बच्चों को नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट है diclofenac sodium. ये एक non selective COX one and two inhibitor N S A I D drug है। ये आपको मार्केट में वोवेरान, डोफ्लेक्स, डाइक्लोमैक्स, डिक्लोटल ब्रांड नेम से मार्केट में मिल जाएगा। इसके डोजेस की बात करें तो इसे हमें एक से तीन M G per K G body weight के अकॉर्डिंग पर डे आठ घंटे के अंतराल में लेना होता है। इसके एडल्ट डोजेस की बात करें तो इसे पचास से डेढ़ सौ एम जी पर डे दे सकते हैं। नेक्स्ट है mefenamic acid. इसे हम मॉडरेट और सीवियर pain में देते हैं। साथ ही साथ हम इसे मेंस्ट्रुअल pain, headech में भी दे सकते हैं। ये आपको मार्केट में मेफ्टाल, पॉन्स्टेन, मेफेकाइंड फोर्ट, जिसमें आपको ये पैरासीटामोल के कॉम्बिनेशन के साथ मिल जाएगा, ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल है। इसके डोजेस की बात करें तो इसे हम पच्चीस M G per K G body weight के हिसाब से प्रत्येक दिन छः से आठ घंटे के अंतराल में दे सकते हैं। इसके एडल्ट डोजेस की बात करें तो इसे पाँच सौ एम जी आठ घंटे के अंतराल में लेना होता है।
नेक्स्ट है ibuprofen. ये भी एक N S A I D drug है। इसे भी हम pain को रिड्यूस करने के लिए यूज़ करते हैं। ये आपको मार्केट में ब्रूफेन, आइबुजेसिक, कॉम्बीजेल, आइबुवॉन के नाम से मार्केट में मिल जाएगा। इसके डोजेस की बात करें तो इसे हम पाँच से दस एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से छः से आठ घंटे के अंतराल में दे सकते हैं। इसके एडल्ट डोजेस की बात करें तो इसे हमें चार सौ से छः सौ एम जी आठ घंटे के अंतराल पर या ज़रूरत पड़ने पे लेना होता है। I think ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं हम फिर नेक्स्ट वीडियो में।